ओके, तो फाइनली जन्मों बाद one piece का manga chapter 1074 के स्पॉयलर्स आए। और भाई देखो पता है ओडा पिछले वीक ब्रेक में था एंड अब हमें जो स्पॉइलर दिखाया जा रहा है। अब देखो ये स्पॉइलर जो है ना देखने के बाद बहुत सारे लोग बोलेंगे कि ये चैप्टर उतना खास होने वाला नहीं है, लेकिन इस चैप्टर में ओडा ने बहुत सारी चीजें रिवील की हैं एंड ये रिवील के मामले में one of the best chapter निकल के आता है। एंड जानते हो इस चैप्टर के आने के बाद ना बहुत सारे थ्योरीज निकलने वाले हैं, सो उस पर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे जब चैप्टर आएगा। एंड देखो चैप्टर के स्पॉइलर ज्यादा बड़ा नहीं है, छोटा स्पॉइलर आया है लेकिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट स्पॉइलर निकल के आया है। सबसे पहले बात करते हैं चैप्टर के टाइटल की, जो कि होने वाला है मार्क थ्री। ये आयरन मैन का मार्क थ्री सूट नहीं है, हमें फर्स्ट स्पॉइलर में ही डिटेल दिया गया है मार्क थ्री क्यों रखा गया है। The title refers to the fifty units of new Pacifistas released by Sentomaru to help the gang escape. यहाँ पे गैंग एस्केप मतलब वो जो वेगापंक, स्ट्रॉ हैट, ये जो क्रू है इन पे फोकस किया गया है, इनके बारे में बताया जा रहा है। अब सेंतुमारू ने 50 यूनिट्स वाले नए पैसिफिस्टास को जो है रिलीज कर दिया है ताकि स्ट्रॉ हैट पायरेट वेगापंक को लेके निकल सके। यहाँ पर देखो ये चीज क्या दर्शा रहा है, ये स्पॉइलर ये दर्शा रहा है कि सेंतुमारू को भी पता है कि जारू फ्लीट लेके आ रहा है, वरना भाई वो 50 यूनिट्स ऑफ पैसिफिस्टास को रिलीज नहीं करता। एक और चीज पे जरा तुम ध्यान देना, जितने भी सीपी जीरो वाले हैं वो सब बेहोश पड़े हैं और उन्हें बेहोश कौन ने किया है? मिस बकिंघम के क्लोन ने। एंड न्यू पैसिफिस्टास लाया जा रहा है। अब ये पैसिफिस्टास कितने स्ट्रांग है मुझे नहीं पता एंड ना ही तुम सबको पता होगा, हम बस एक पॉसिबिलिटी लगा सकते हैं। साथ ही साथ हम इतना समझ सकते हैं, एक अंदाजा तो निकल ही सकता है कि जो पुराने वाले पैसिफिस्टास थे उनसे तो शायद ये ज्यादा स्ट्रांग होंगे ही। एंड क्या ये लोग सेराफिम से ज्यादा स्ट्रांग हैं? तो अगर तुम मुझसे पूछो तो मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि ये इतने स्ट्रांग नहीं होंगे जितने सेराफिम्स हुआ करते थे, because वो लोग वॉरलॉर्ड्स के रिप्लेसमेंट है एंड ये उनसे थोड़े वीक जरूर होंगे, ऐसा मुझे लगता है। नेक्स्ट जो निकल के आ रहा है spoiler, Luffy and Zoro stay behind while everyone else search for Vegapunk. यहाँ पर ये काम भी अच्छा किया कि कैप्टन एंड कैप्टन के राइट हैंड मैन दोनों को रखा गया है एंड बाकी सब जो है वेगापंक को खोजने जा रहे हैं। बढ़िया बात है भाई। साथ ही साथ अगर मान लो कोई बड़ा हमला भी होता है ना, लूफी एंड जोरो देख लेंगे and Luffy and Zoro crew के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर हैं, तो हाँ भाई बढ़िया बात है। साथ ही साथ सांजी का बाकियों के साथ जाना वो भी अच्छा हुआ, ताकि अगर दूसरे साइड से कुछ हमला वगैरह हो या कुछ और लफड़ा होता है तो सांजी हैंडल कर सकता है। वैसे स्ट्रॉ हैट क्रू पहले जितना तो वीक नहीं रहा, तो ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं है।
नेक्स्ट आता है जो थर्ड स्पॉइलर है, Bonney is in some sort of memory world, she sees young Kuma being abused. Kuma का पास्ट रिवील होना चालू हो गया है एंड ओडा ने जिस तरीके से यार पास्ट रिवील किया ना, मजा आ गया। साथ ही साथ जो बॉनी है, सच बता रहा हूँ, अगर तुम मेरे से पूछते ना ये एगहेड आइलैंड से पहले, मैंने कभी नहीं सोचा था कि ज्वेलरी बॉनी जो है आगे जाकर के इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर बनेगी। मैं बस उसको बाकी के सुपरनोवास की तरह समझता था, पर भाई ओडा ने कमाल कर दिया यार। ज्वेलरी बॉनी को बहुत ज्यादा बढ़िया तरीके से ओडा दिखा रहा है। एंड देखो कुमा का पास्ट अब उसको बहुत अच्छे से पता चलेगा, कुमा का एक एक चीज उसको पता चल सकता है। साथ ही साथ मेमोरी वर्ल्ड में जाने के वजह से, साथ ही साथ मेमोरी वर्ल्ड में जाने से मुझे जहां तक लगता है उसको जो है रेवोल्यूशनरी आर्मी के बारे में भी बहुत ज्यादा जानकारी पता चल सकता है। कुछ ऐसे राज भी मालूम पड़ सकते हैं जो सिर्फ रेवोल्यूशनरी आर्मी के हेड्स को ही मालूम होंगे एंड कुमा भी उन्हीं में से एक था, मेन इंपॉर्टेंट बंदों में से एक था, तो उसको पता होगा। एंड ये कुमा के मेमोरी वर्ल्ड है तो भाई यहाँ पर चांसेस निकल के ये आते हैं कि बॉनी को भी बहुत सारी जानकारी मालूम पड़े। एंड कुमा पहले कैसा था, बचपन से लेके पूरा जवानी से लेके अभी जो बाप बनने तक वो तक पता चल जाए। वैसे मुझे ऐसा क्यों फील आ रहा है कि भाई कुमा का पास्ट जानने के बाद ओडा हमें फिर से रुलाने वाले हैं। नेक्स्ट आता है फाइनल स्पॉइलर, Vivi जो है मॉर्गन एंड वैपुल के साथ है एंड वैपुल ये ड्रम आइलैंड वाला, ये जोकर वाला बंदा, एंड मॉर्गन तो तुम सबको पता है फेकू चंद रिपोर्टर, भाई गांजा फूंक के लिखता है। वैसे देखो कुछ भी कह लो, जो मॉर्गन को ओडा ने दिखाया ना, ये हमारे रियल वर्ल्ड के जो मीडिया है जो टीआरपी के लिए कुछ भी छापते रहते हैं उस टाइप से दिखाया है, जो कि एक तरह से अच्छा ही किया है। Morgan wants to write an article about how the straw hat kidnap Vegapunk. देख भाई एक चीज कहना चाहूंगा, उसने अपने खबरी कहीं ना कहीं लगा के रखा है, हर जगह है उसके खबरी। उन लोगों ने ये वाला खबर भी निकाल लिया कि स्ट्रॉ हैट पायरेट्स जो है एगहेड आइलैंड में। और तुम सोचो यार ये बंदा कहाँ कहाँ से खबर निकालता है। जो नेवी या को मरीन, जो वर्ल्ड गवर्नमेंट है, उनका जो खास खबर है, ठीक है, खास, जिसके बारे में किसी को नहीं पता है। सीपी जीरो ने तो कहीं पे रिवील नहीं किया, सीपी जीरो ने तो डायरेक्ट कॉल लगाया था एंड इंफॉर्मेशन दिया था। जैसे उनको पता चला भाई सेलेस्टियल ड्रैगन या का फाइव गोरोस में से एक सैटन एंड किजारू अपने फ्लीट के साथ आ गए, वेगापंक को किडनैप कर दिया। ये थोड़ा मतलब बढ़ा चढ़ा के छापने की कोशिश किया जा रहा है, लेकिन हाँ कुछ भी कहो मॉर्गन ने यार बहुत लंबा हाथ मारा। वैसे आज मैं अपने दोस्त के साथ डिस्कस कर रहा था तो मैंने एक और चीज नोटिस किया, और सच कहूँ तो उसने ही बताया कि आज तक क्या तुम सबने देखा है मॉर्गन को रेवोल्यूशनरी आर्मी के बारे में कुछ ऐसा छापते हुए, कुछ ऐसे राज छापते हुए कभी नहीं देखो। कुमा जो है उसे रेवोल्यूशनरी आर्मी ने छुड़ा लिया एंड वो जाकर के रेड लाइन में अभी नौटंकी कर रहा है। भाई ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं छापा इसने, लेकिन पूरे दुनिया के बारे में छापता है। इस चीज को जरा तुम नोटिस करना, किसी ना किसी तरीके से इस चीज के मतलब पॉसिबिलिटीज हैं, ऐसा मुझे मेरे दोस्त को लगता है।
अब तुम सबको लगेगा कि नहीं लगता है मेरे को नहीं मालूम, लेकिन इस चीज के पॉसिबिलिटीज निकल के आ सकते हैं कि किसी ना किसी तरीके से मॉर्गन का रेवोल्यूशनरी आर्मी के साथ कनेक्शन हो। अब वो भी रेवोल्यूशनरी आर्मी के साथ है ये चीज नहीं गारंटी है, लेकिन ड्रैगन के साथ उसका कुछ ना कुछ कनेक्शन हो सकता है। हो सकता है किसी तरीके का उधार हो, कुछ भी हो सकता है, जिस वजह से यार वो रेवोल्यूशनरी आर्मी के बारे में ज्यादा कुछ नहीं छापता है। वरना भाई ये मॉर्गन जो बंदा नहीं, ये कुछ भी राज निकाल सकता है, इसके खबरी हर जगह फैले हुए हैं, तो ये क्यों नहीं हो सकता। वैसे स्पॉइलर पढ़ के तो लग रहा है कि कुछ बड़ा कांड होने वाला है। एंड तुम एक चीज नोटिस करो, इस चैप्टर में बहुत सारी चीजें ओडा ने रिवील कर दिया, मतलब छिपाया नहीं है इस बार, इस बार पूरा ही रिवील कर दिया। वैसे तुम सब अपनी राय कमेंट बॉक्स में देना मत भूलना कि ये स्पॉइलर पढ़ के तुम्हें कैसा लग रहा है। मुझे तो बड़ा मजा आ रहा है। एंड देखते हैं जब चैप्टर आएगा और क्या क्या ज्यादा बातें पता चलती है, क्योंकि ये छोटा सा स्पॉइलर है, डिटेल स्पॉइलर अभी तक आया ही नहीं है। तो तुम सब जो अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताओ एंड लाइक सब्सक्राइब वाली फॉर्मेलिटी पूरा कर देना, और हाँ इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना चाहो तो कर सकते हो। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।